नमस्कार मित्रों, Dadhimati Sanskrit Education में आपका स्वागत है। और जैसा कि हमने पहले ही कहा था कि हम किसी भी प्रकार की न्यूज़ को लेकर के और सबसे पहले यदि जो भी न्यूज़ होगी हम उसको लेकर के अपडेट रहेंगे। यदि Dadhimati Sanskrit Education में आप पहली बार हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बिना समय गंवाए हुए आज की इस मुख्य समाचार पे हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं। मित्रों, आज ही की सबसे बड़ी ये खबर है कि जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, बेरोजगार राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष उपेन यादव ने ये ट्विटर पे सबसे पहले जानकारी दी है और इस जानकारी को हम आप तक पहुंचा रहे हैं कि व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 की परीक्षा तिथि और उसके पद बढ़ाने की संभावना बहुत ज़्यादा है, यानी कि परीक्षा तिथि जो है वो निश्चित तौर से आगे बढ़ाई जाएगी। इसके साथ यदि हम इस पर बात करें तो आरपीएससी इसकी आधिकारिक घोषणा बहुत जल्द कर सकती है। और जैसा कि इसमें पहले भी बताया गया था, आज अखबार में भी आया था कि परीक्षा तिथि को लेकर के काफ़ी असमंजस की स्थिति थी और हमने पहले भी बताया था कि इसमें 50-50 का चांस बहुत ज़्यादा है। लेकिन आ, अभी उपेन यादव के द्वारा इस बात से ये सौ प्रतिशत सही हो जाता है कि निश्चित तौर से व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 की परीक्षा तिथि में बदलाव किया जाएगा। यानी कि अब ये जो परीक्षा है वो आने वाले लोकसभा के चुनावों के बाद ही होने की पूरी पूरी संभावना है। मित्रों, ये तो अब आरपीएससी अपनी आधिकारिक घोषणा देखा कब करती है ये हम बहुत जल्द देख पाएंगे और फुल कमीशन की बैठक के बाद में ही ये निर्णय हो पाएगा कि अब ने अगली तारीख कब हो पाती है। लेकिन अब इतना तो साफ हो चुका है कि परीक्षा तिथि निश्चित तौर से आगे बढ़ा दी जाएगी। और इसके साथ साथ उन्होंने एक बात और भी लिखी है कि एलडीसी भर्ती परीक्षा जो 2013 में जो 917 जो चयनित बेरोजगार थे उनकी नियुक्ति को लेकर के भी मुख्यमंत्री सचिव से वार्ता हुई और उनको जल्द से जल्द नियुक्ति के आदेश जारी कर दिए जाएंगे। ऐसा उपेन यादव जो कि राजस्थान एकीकृत बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष हैं, उनके हवाले से ये खबर है। और निश्चित रहिए दोस्तों, ये खबर बिल्कुल सही है और पद भी इसमें बढ़ाने की संभावना है और परीक्षा तिथि में भी बदलाव किया जाएगा। तो निश्चित तौर से ये जो खबर थी ये सबसे पहले Dadhimati Sanskrit Education पे आप इसको देख पा रहे हैं। और दोस्तों, हमारे इस चैनल को आप अधिक से अधिक लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ ज़रूर ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।